जहिंद फ्रेंट्स आप देख रहे हैं अड़ा 24-7 आईएस सिधाग भया कि इस वीडियो में आप सभी का हाद दिक स्वागत है पूरा इंडिया जो है वो G20 एकदम मनमगन हो गया है मज़ा आ रहा है दिल्ली जो है वो एकदम फोर्ट्रेस के तरह सजा दिया गया है मैं अभी अभी सेंट्रल दिल्ली से होते हुए आया हूँ बड़ा सुन्दर लग रहा है यार मतलब feeling so proud that India is hosting G20 मज़ा आ गया लेकिन उसी में कुछ बड़ी बड़ी खबरे भी आ रहे हैं हमारे माध्यम से वो cover की जाएंगी वो cover सबसे पहले तो ये है कि Africa Union को G20 का हिस्सा बनाया जा रहा है मतलब G20 से G21 होने वाला है या फिर Africa Union को अगर G20 का हिस्सा बना दिया गया तो किस किस countries को फाइदा होगा G20 में कोई भी अगर या किसी भी G7, G8, G9 कुछ भी अगर हो तो अगर उसमें से कोई country को add या minus किया जा रहा है तो उसकी बहुत बड़ा reason होता है अब इसका क्या reason है कि G20 में Africa Union को add करेंगे Africa Union वहिया जिसमें 55 countries हैं और पूरे विश्व की गरीब population भी यहां रहती है ऐसा क्यों कर रहा है G20, किसको फाइदा होने वाला है, किसको फाइदा होने भी वाला है या फिर नुकसान होने वाला है आज हम पूरा इस वीडियो को cover करेंगे इसी में बड़ा interesting topic है, आराम से देखिएगा, गोली मत दीजिएगा, वीडियो को end तक देखिएगा बहुत डीटेल में समझ माएगा, और सबसे बड़ी चीज, जो एफ्रिका यूनियन की अगवाई करा, कौन? यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन ने बहुत पूरजोर कोशिश की है कि हमें तो भाया चाहिए यूरोपियन यूनियन ने का हमें AU चाहिए G20 में, आईए इस पूरे वीडियो में हम ये जानते हैं लेकिन उससे पहले हम ये भी जानते हैं कि Civil Services के examination में हम बहुत भरामित होते हैं कि ये बहुत लंबी जर्णी होती है, किसी के लिए एक साल, किसी के लिए चार, किसी के लिए छे, किसी के लिए काफी लंबे समय होता है रोज हमारा confidence जिया और जाती है उसकी, लेकिन हमें एक ऐसा mentor चाहिए जो कि हमें guide कर सके मुझे पता है आपको mentor की कमी है, मुझे पता है आपको guidance की कमी है comment section में google form है, उस google form को fill करिए जैसे आप उस google form को fill करेंगे, आप अपनी सारी details share करिए हम ensure करेंगे कि आपका आने वाला जो time है, वो at least आप गलत रास्ते पर मत जाओ at least हम ये सोच करेंगे कि at least आप prelims crack करो, prelims को crack करने के लिए हम पुरजोर मेहनत कर रहे हैं तो google form है नीचे, उसमें जाएए, अपने बारे में लिखिए, बताइए और हमारे team आप से contact करेंगे, हम really, really help करना चाहते हैं आपको चाहे आप school में हो, college में हो, full time तयारी कर रहे हो, job के साथ तयारी कर रहे हो आप आजाए, सिद्धाद भया के mentorship में, बहुत सारे बच्चों ने enroll किया है, मुझे आपका भी इंतजार है I really wanted to help you guys, और आपके support से हम बहुत बड़ा कुछ करेंगे, आईए इस news को आप detail में समझते हैं, हर तरफ चर्चा है, चर्चा क्या है कि European Union is looking forward किसलिए Africa Union को permanent member बनाने के लिए, G20 जो है, वो basically membership देने वाला है Africa Union को, Africa Union will now be granted, हर तरफ ये news काफी तेजी से फैल रही है क्यों फैल रही है, क्योंकि recently ये लोग arrive हुए, मेरे ख्याल से आज सुबह या कर रात को मैं शोर नहीं हूँ G20 के members, जो Africa Union के जितने member हैं, ये लोग हुचे हैं दिल्ली और कुछ बड़ा होने वाला है अब क्यों बड़ा होने वाला है, अब सुनते हैं, ध्यान से सुनिएगा और Google Form को जरूर फिल करना मद भूलिएगा Africa Union को जल्द ही शायद permanent membership मिल सकती है G20 में क्योंकि ये अगवाई इसकी European Union कर रहा है और भारत भी इसके पक्ष में है लीडर्स जो एक्सपेक्ट कर रहे हो सके तो 9 या 10 तारिक को इसकी announcement हो जाए मतलब कि जब Head of States कल परसों मुलकात जिकर बात करेंगे तो कल announcement हो जाएगी ये ऐसा सूतरों के हवाले से खबर आया है और ये लोग तो खेर आभी गए है अब देखते हैं कि भाई इसका main promoter को है भारत को क्या फाइदा होने वाला है भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोधी जी ने एक statement किया है priority की है to grant African Union full membership भारत को क्या एक strategic position एक strategic support मिलने वाला है Africa Union country से वैसे भी peace keeping operation भारत भेशता रहता है vaccine भेजी है भारत ने अफरिका में भी तो Georgia Melonia जो की इटली की है उन्होंने advocate किया है ठीके उन्होंने अगवाई की है एक तरीके से वकालत की है on behalf of Africa Union कहां पर G7 में जब G7 जपान में हुआ था तो इटली से तरफ से आवाज आई थी कि भाई हमें चाहिए European Union कह रहा है African Union को मिलाए जाए G20 में साथी साथ में जो Africa Union Headquarters Ethiopia में इसका Headquarter है तो German Chancellor Olaf Scholz अपना express करते हुए उन्होंने जिक्र किया है कि hopefully G20 में हम आपको incorporate करेंगे आपकी बात हम G20 मेंबर के साथ रखेंगे तो इन लोगों को main promotion मिल रहा है और साथी में EU, European Union को सबसे बड़ा benefit होने वाला है African Union से वो क्या है? ये सबसे बड़ा समझने वाला session है ठीक है? आईए जानते है चो चौथा reason है वो ये है European Union is keen to take some credit for African क्यों? नमबर वन नमबर वन है कि EU जो है वो एक high level meeting hold कर रहा है EU और AU भारत में ही एक high level meeting hold कर रहा है जिसको mini summit कहा जाता है EU के लोग आ रहे हैं भाई ठीक है? आएंगे आज सब लोग आ जाएंगे EU के लोग सब लोग आएंगे AU के लोग आ चुके हैं ये लोग बैठ के एक meeting यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ प्राइबेट meeting होगी वो एक mini mini क्या लिखा है? यहाँ पर कुछ लिखा है mini summit होगा एफरिका और EU के बीच में आखिर इतना क्यों involved है EU AU में EU AU क्या है इसको मैं ELU ELU क्या है ऐसे भी आप समझ सकते हैं अब देखिए सबसे दो important चीजें हैं क्यों European Union जो है वो interested है African Union में number one आपने ये news तो सुनी होगी कि Russia Ukraine war वाली आपको पताई होगा कि जो Ukraine grain deal थी the crisis of food grain due to Russia's pull out UN grain deal basically Russia ने grain deal को मतलब Ukraine से pull out कर लिया है Ukraine में जितने भी grains हो रहे थे वो एक channel के थूँ एक channel के थूँ पहुँच रहे थे European Union में और Africa में तो Russia ने उस port को हटा दिया है उस port को block कर दिया है जहां से Ukraine ये समान भेज रहा था तो basically क्या हो गया बहुत problem हो रही थी इसी लिए Russia को दरकिनार करते हुए European Union ने African Union के साथ एक partnership साजा की है कि वो directly उनको aid support करेगा नहीं कि किसी third party की तरफ से ठीक है तो ये और इस पर हमने एक session भी लिया हुआ था जब Ukraine Green Deal वाला मामला हुआ था तो पुतिन साहब ने बहुत बड़ा फैसला लिया था पुतिन साहब का कहना था कि basically ये एक tenure contract था वो contract खतम tenure खतम बात खतम अब दूसरा सबसे बड़ा reason है Sahil region of Africa ये बड़ा crucial है बहुत important है Sahil region of Africa ये geopolitically बड़ा ही crucial है क्योंकि आपको पता है क्यों ये reason important है ये हमारा है पूरा Sahara हमारा Africa country पूरी लगबग 55 countries है African Union में 55 countries ये उपर का पूरा area जो है वो Sahara desert और नीचे का सवाना grassland है ये जो beach का area है उसको Sahil area कहते है क्योंकि ये important क्यों है क्योंकि कहां ये जा रहा है कि ये जो grassland है सवाना grassland कहीं उपर की तरफ जा रही है और desert कहीं न कहीं impact कर रहा है या तो कम हो रहा है नहीं तो उसका प्रभाव थोड़ा सा कम है ये जो area है beach का ये divide करता है हमारा desert को सवाना grassland को ये beach वाला area और ये ही area है वो बड़ा ही critically और crucial importance है इस area की बज़े से काफी climate changes है ये बहुत rich resources, rich minerals हैं इसमें अभी आगे देखते हैं हम लोग क्या है कौन-कौन सी countries आती है साहिल में maurishiania, mali, niger, chad, shudan और nigeria ये कुछ ऐसी countries आती है इस वाले area में और एक और आती रेट्रिया और Senegal, Burkiniya, Faso ये सारी countries इसमें आती है एफरिका के region में जो की मिडिल वाला पार्ट है साहिल वाला पार्ट है ठीक है लगबग 9 countries है और लगबग 4900 किलोमीटर का ये पूरा सहारा desert humid साहाना साहाना सारी तो एक तो सहारा desert उस साइड है और एक humid सावाना तो कहीं न कहीं बहुत important role play करता है क्यों? क्योंकि this is rich in diversity अलग-अलग countries है उनमें अलग-अलग monsoon है अलग climate है अलग soil है अलग type है natural resources काफी जादे है इसलिए इसमें multiple opportunity देख रहा है European Union ठीक है लेकिन multiple opportunity के साथ multiple problems भी है जैसे कि यहाँ पर गरीबी बहुत है यहाँ पर एक दूसरे से conflict बहुत है अब गरीबी होगी तो बड़ी सारे चीज़ें होती जाती रहती है और climate change बहुत जादे है अब सोचिए उपर सहारा desert नीचे सवाना grassland तो कितना जादे climate change होता होगा वहाँ पर साइमर्टेनियसली चुकि गरीबी बहुत जादे है तो यहाँ पर violent extremism बहुत जादे है लोग अपना एक area बना के रखे हैं लोगों को अपना एक area independent चाहिए कुछ extremism है जो कि बवाल करते हैं armed rebellion groups है human right violations बहुत जादे होते है violence against women and children बहुत जादे होते हैं यहाँ पर यह भी बहुत important region है जो भी countries यहाँ पर invest करने आ रही है वो इन issues से जरूर fight करेगी ठीक है लेकिन यह जो साहेल reason है वो बहुत crucial है और अगर जो भी countries यहाँ पर invest करेगी तो साहेल reason के लिए इन सारे problems के साथ जूजना पड़ेगा UNHCR में यहनि कि United Nations Human Commission इन्होंने Commission of Rights इन्होंने क्या बताया है इन्होंने क्या है कि भाई यह जो Central Sahel Region है जो हमने यहाँ बीच वाला देखा है यह सबसे fastest growing है fastest growing in terms of displacement crisis कई सारे लोगों को वहाँ से निकाला जा रहा है जबरदस्ती निकाला जा रहा है और कई सारे लोग जो है वो उनको essential चीजें नहीं मिल पा रही है आप देख सकते हो वहाँ लगबग 2.7 million almost 27 लाख लोगों को भगाया गया है वहाँ से और लगबग मेरे ख्याल से एक करोड 34 लाख लोगों को एक humanitarian assistance नहीं मिल रही है तो nutrition का problem है भरन portion का problem है मैं तब problem है बहुत जादे लेकिन उसके साथ साथ blessing in disguise तो disguise तो हमने बात कर ली अब blessing क्या है blessing ये है कि साहिल is one of the most one of the most youthful region है वो पूरे एफरिका का अब जानते हैं जहां youth वहाँ energy, वहाँ power है और वहाँ पे creativity है वहाँ पे economy अगर आप youth को सही channelize कर दिये तो फिर आपकी जो economy है और जो social transformation है बूम कर जाएगा जैसे भारत जो है उसका demographic dividend world में सबसे जादे है demographic dividend काफी जादे है मतलब youth भारत में बहुत जादे है तो इसलिए हमारा जो social transformation है और जो हमारा economic transformation है वो बहुत जादे है ठीक है? positive growth में तो European Union ये देख रहा है उसके लिए ये लालच का है क्योंकि योरोप पूरा बूढ़ा हो रहा है ठीक है? on an average लगबग वहाँ की जो जनता है उसकी age जो है वो 40 से उपर है ठीक है? so योरोप बूढ़ा हो रहा है योरोप को एफरिका दिख रहा है और एफरिका में youth दिख रहा है और youth की वज़े से यहाँ पे huge potential है ताकि वो potential वो EU में डाल सके और बढ़िया से EU को grow कर सके और EU की economy को build कर सके तो आप समझगे इसके पीछे क्या कारण है? ठीक है? however, यह region जो है वो investment मांगता है गरीबी है poverty है लेकिन opportunity भी है तो उसको क्या करना है? हमें invest करना पड़ेगा पैसा डालना पड़ेगा सीख्षा देनी पड़ेगी healthcare system अच्छा बनाना पड़ेगा रोजगार create करना पड़ेगा क्योंकि अगर यह सब नहीं करेंगे तो कहीं न कहीं violence होगा कहीं न कहीं यह extremism होगा और लोग सबसे जादे जनता को military जनता और armed rebellion groups को join करेंगे तो अच्छी सिक्षा अच्छा healthcare और job यह रहेगी तो future protect रहेगा चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी क्योंकि यह साहल रीजन जो है वो काफी जादे इसमें opportunities है अपनी international communities बहुत इसमें रुजहान ले रही हैं बहुत interest ले रही हैं और जो यहां के local actors हैं जो literally help करना चाहते हैं अपने लोगों को वो लोग international जो market players हैं उनके साथ साजा कर रहे हैं और शान्ती पे resilience पे human development पे food पे poverty पे यह लोग इस पे काम कर रहे हैं तो अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है अगर आपका यह हमारा वही वाला reason है जो की साहल वाला region है यहां पर आप देख सकते हो सारी European countries जो हैं कुछ-कुछ countries अलड़ी कोई नो कोई process कोई नो कोई चीजें कर रहे हैं जैसे की CSDP mission हो गया G5 Sahel European Union Capacity Building Mission European Union Training Mission European Union Border Assistance Mission यह सारे missions जो हैं यहां पर conduct कराया जा रहा है European Union दोरा बहुत-बदा support मिल रहा है साहल वाले region को अब आपका क्या कहना है क्या G20 में AU को include करना चाहिए या नहीं क्या European Union के demands को और उनके सबसे बड़ी need को G20 सुनेगा या नहीं आपकी क्या राय है भारत को कितना फायदा हो सकता है Africa Union को लाने में यह आप comment करके बता सकते हो और civil services के exams में दोस्तो मेरे पीछे जो screen है वहाँ पर वो ही batch है जो आपको हमेशे से चाहिए था अब language का कोई barrier नहीं होगा अगर आपको bilingual batch join करना है तो rob to 4.0 है और आपको सिर्फ pure Hindi माध्या में join करना है तो आपको यह batch है और अगर आपको राइसाना हिल मतलब सिर्फ English माध्या में पढ़ना है तो यह batch है इसके लिए आपको क्या करना है call करना है इस number पे और बोलना है मुझे सिधात भाया से बात करनी है make me to speak with Siddharad भाया because he is my mentor he will guide me and I will be glad to assist you I will be glad to help you just make sure that you fill the Google form you fill the Google form और फिर आप जो है इससे भी कम price point में आप enroll कर सकते हैं बिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में comment करके बताएगा वीडियो कैसा लगा तब तक बहुत बहुत शुक्रिया जय हिंद जय भारग